नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको पढ़ाया था कि सूर्य का विभिन्न राशियों पे बैठ के और उसको डिफरेंट ग्रहों द्वारा दी गई दृष्टि से क्या फर्क पड़ता है, यानी सूर्य मंगल की राशि में बैठा हो और उस पे चंद्रमा, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि इनकी दृष्टि हो तो किस तरह के फल मिलते हैं। तो आज हम बात करेंगे कि सूर्य अगर शुक्र की राशि में बैठा हो, वृषभ राशि में, तुला राशि में, इन पे बैठा हो और विभिन्न ग्रह उसको देखें तो किस तरह के फल मिलते हैं। तो आप भी अपनी कुंडली में चेक कीजिए कि आपका सूर्य किस राशि पे बैठा हुआ है और कौन-कौन से ग्रह उसको दृष्टि दे रहे हैं। तो सूर्य का वृष राशि पे बैठा हुआ फल क्या होता है ये मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये सब शास्त्रों अनुसार है। इसमें लिखा है, वदना क्षिग्रो गप्तप्त क्लेश सहिष्णु कृशो न बहुपुत्र भव्यो व्यवहार रतो मतिमान वंध्यांगना द्वेषी। यानी वृष राशि में अगर सूर्य हो तो क्या होता है, तो ऐसे मनुष्य के मुंह पे विकार हो सकता है, नेत्रों में विकार हो सकता है। वृष राशि में अगर सूर्य हो, ऐसा व्यक्ति क्लेश सहने की शक्ति वाला होता है, भव्य आचरण वाला होता है, भव्य व्यक्तित्व वाला होता है। ये पॉजिटिव चीज उसके अंदर भी होती है। अगर उसके अंदर कोई नेगेटिव चीज भी है कि नेत्र विकार उसे हो सकते हैं, तो वो बहुत भव्य व्यक्तित्व का और भव्य आचरण वाला हो सकता है, बहुत अच्छे व्यवहार वाला हो सकता है, राजनेता बहुत अच्छा बन सकता है क्योंकि व्यवहार वेत्ता बहुत अच्छा होता है, व्यापारी और बुद्धिमान होता है, परंतु स्थिति स्त्री से चिढ़ने वाला होता है और संतति रहित, संतति रहित मीन्स कि संतान ऐसे पुरुष के कम होती है। जिसका सूर्य वृषभ राशि में हो तो ऐसे इंसान के संतान कम होती है और थोड़ा स्त्री से चिढ़ने वाला होता है। बाकी बुद्धिमान होता है, व्यापार कुशल होता है, व्यवहार वेत्ता होता है, भव्य व्यक्तित्व भव्य आचरण वाला होता है। ऐसे व्यक्ति को खाना पीना, पहनना, संवरना बहुत पसंद होता है, गंध प्रेमी होता है, परफ्यूम्स वगैरह को पसंद करता है, संगीत और नृत्य का प्रेमी होता है, लेकिन पानी से डरता है। तो ये चेक कीजिए कि आपकी कुंडली में सूर्य कौन सी राशि में बैठा है, शुक्र की राशि में यानी वृषभ राशि में तो नहीं। आगे चलते हैं। अगर शुक्र की राशि में स्थित सूर्य पर, देखिए अब क्या है, अब हमने लिया है कि शुक्र की राशि में सूर्य बैठा हुआ है। शुक्र की दो राशियां होती हैं, एक वृषभ होती है, एक तुला होती है। तो वृषभ या तुला में अगर शुक्र सूर्य बैठा हुआ है और उसमें विभिन्न ग्रहों की दृष्टि है तो कैसे फल मिलेंगे।
तो वो कहता है वैश्यारति मृदुवचा बहुयवती क्षमाश्रयो भवति दिननाथे सित भवने दृष्टे शशि नाम सलील जीवी। ये क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि अगर शुक्र की राशि में सूर्य हो और उस पे चंद्रमा की दृष्टि हो तो ऐसा व्यक्ति वैश्यागमन करने वाला होता है, मृदु वचन बोलने वाला होता है, अनेक युवतियों से संपर्क रखने वाला होता है और पानी के द्वारा जीविका कमाने वाला होता है। पानी चंद्रमा का कारक भी होता है तो पानी के द्वारा जीविका चलाने वाला होता है। अगर शुक्र की राशि में सूर्य बैठा हुआ है आपकी कुंडली में और उस पर चंद्रमा की दृष्टि है। शुक्र की राशि में सूर्य बैठा हुआ है आपकी कुंडली में और उस पर मंगल की दृष्टि है, तब व्यक्ति कैसा होता है? तो ऐसा व्यक्ति बहुत शूरवीर होता है, संग्राम प्रिय होता है, तेजस्वी होता है, अपने साहस से धनी व ख्याति प्राप्त होता है, लेकिन थोड़ा विकल होता है, इंपेशेंट होता है, ये जरा सी उसमें आदत रहती है। और अगर बुध से दृष्ट हो तो ऐसा व्यक्ति लेखन और लिपि कार्य में, लिखने में, राइटिंग में बहुत प्रसिद्ध रहता है, बड़ा अच्छा राइटर बन सकता है, काव्य पुस्तक लिख सकता है, कविताओं की पुस्तक, गान विज्ञान में जो भी गाने की विद्या है उनके अंदर वो बहुत होशियार बन सकता है, सुंदर शरीर वाला होता है। तो ये है फल जब जब सूर्य शुक्र की राशि में बैठा हो और बुध से दृष्ट हो। सूर्य की राशि में, शुक्र की राशि में सूर्य बैठा हो और बृहस्पति से दृष्ट हो, तब क्या होगा? तब वो कहते हैं बहुशत्रु मित्र पक्षो नृप सचिव शारु लोचन कांत दिननाथे सित भवने गुरुणा दृष्टे सुतोषित नृपति। यानी ऐसा मनुष्य जो है बहुमित्र वाला होता है, नृप का सचिव होता है, राजा का सचिव होता है। यानी राजा का सचिव होने का मतलब इसके अंदर यह है कि वह बहुत ऊंचे ओहदे तक जाता है, बहुत ऊंचा पद प्राप्त करता है, चाहे वो प्राइवेट कंपनी में हो, चाहे वो गवर्नमेंट सर्विस में हो। ये उसमें खास बात होती है। सुंदर नेत्रों वाला होता है, सुंदर व्यक्तित्व वाला होता है और राजा के समान होता है। तो बहुत अच्छा है अगर आपकी कुंडली में सूर्य शुक्र की राशि में बैठा है और उसको गुरु देख रहा है। सूर्य यदि सूर्य यदि शुक्र की राशि में बैठा हो और शुक्र उसको देख रहा हो, तब क्या होगा? तो ऐसा व्यक्ति राजा या राजा का मंत्री बनता है, स्त्री सुख की प्राप्ति होती है, धन और सुख की प्राप्ति होती है, धन दान की वृद्धि होती है, बुद्धिमान भी होता है बहुत, लेकिन थोड़ा डरपोक रहता है, उसमें डर की मात्रा भी रहती है ऐसे व्यक्ति के अंदर जिसकी कुंडली में सूर्य शुक्र की राशि में बैठा हो और शुक्र से दृष्ट हो।
सूर्य शुक्र की राशि में हो और शनि से दृष्ट हो तब क्या होगा? तो ऐसा व्यक्ति आलसी, दरिद्र, उम्र में बड़ी स्त्री से प्रेम करने वाला, विषम स्वभाव वाला, उसका स्वभाव थोड़ा विषम होता है और रोग से पीड़ित होता है। ये श्लोक में दिया गया है। इसके अगर आप इसके श्लोक में देखें तो उसमें लिखता है, नीचो अलसो दरिद्रो व्रत स्त्री संगतो विषमशील दिन नाथे सित भवने शनि दृष्टे व्याधि संतप्त। अगर सूर्य शुक्र की राशि में बैठा हो और उस पर शनि की दृष्टि हो तो ऐसा व्यक्ति नीचो अलसी, अलसी मीन्स आलसी, आलसी होता है, दरिद्र होता है, वृद्ध स्त्री संगतो, अपने से बड़ी उम्र की स्त्री से प्रेम करने वाला होता है, उसका संगति को पसंद करने वाला होता है, विषम स्वभाव का होता है और रोग से पीड़ित होता है। तो ये था वृष वृष राशिगत सूर्य का फल। आने वाली वीडियो में हम पढ़ेंगे कि मिथुन राशि में सूर्य हो या सूर्य बुध की राशि में हो और उस पर विभिन्न ग्रहों की दृष्टि हो तो कैसे फल मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। आशा करते हैं आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसके अलावा हम लोग क्लासेस स्टार्ट करने जा रहे हैं एस्ट्रोलॉजी की, रेमेडीज की, प्रोफेशन की। जो भी इंटरेस्टेड हैं वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।